जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Studyuk में। Online Studyuk में हम बात करने वाले हैं आज अट्ठारहवां लेक्चर है साइंस mcq क्यूज का, ठीक है। तो आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की, और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब और सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा कर दें, ठीक है, शेयर ज़रूर कर दें सभी। तो आइए बात करते हैं question number one. Question number one है हमारा, पक्षियों और कीटों के पंख कैसे होते हैं? पक्षियों और कीटों के पंख कैसे होते हैं? ठीक है, समवृत्ति, पोषक, अयुक्ति संगत, नन ऑफ these. ठीक है, तो पक्षियों और कीटों के पंख कैसे होते हैं? समवृत्ति, पोषक, अयुक्ति संगत, नन ऑफ these. कैसे होते हैं? ये होते हैं पक्षियों के पंख और कीटों के पंख क्या होते हैं? समवृत्ति होते हैं। कैसे होते हैं? समवृत्ति होते हैं। ठीक है, समवृत्ति पंख होते हैं इनके। और बात करें समवृत्ति क्या होता है, ठीक है, समवृत्ति होते क्या हैं? समवृत्ति अंग की बात करें तो समवृत्ति अंग वे अंग जो मूल रचना और उत्पत्ति में तो भिन्न होते हैं, ठीक है, उनका रचना तो रचना और उत्पत्ति जो होती है वो तो क्या होती है, भिन्न होती है उन अंगों की, परंतु एक तरह ही कार्य करते हैं। इनका जो कार्य होता है एक होता है, कार्य एक तरह से करते हैं, और जो अंग जो रचना और उत्पत्ति अलग-अलग होती है। ठीक है, बात करें तितली और चमगादड़ के जो पंख होते हैं, तितली तथा चमगादड़ के पंख उड़ने में कार्य करते हैं, दोनों के पंख, ठीक है, दोनों देखे अंग आपने, चमगादड़ और तितली तो अलग-अलग होते हैं, और लेकिन इसकी उत्पत्ति अलग-अलग प्रकार की होती है। ठीक है, तो समजात अंग की बात करें, समजात अंग वे अंग जो उत्पत्ति और संरचना में तो समान होते हैं, उत्पत्ति और संरचना एक जैसी होती है, लेकिन कार्य उनके भिन्न होते हैं। ठीक है, जैसे छिपकली के पंजे, छिपकली के पंजे यानी कि उसके फोरलिम्ब जो होते हैं, छिपकली के पंजे आपने देखे होंगे, और चमगादड़ के, चमगादड़ और पक्षी के पंख, ठीक है, तो इनकी उत्पत्ति और रचना तो एक जैसी है, एक समान है, लेकिन क्या है, कार्य भिन्न है। तो क्या हो जाएगा, कार्य जिसमें भिन्न होगा समजात अंग होगा, जिसमें कार्य एक जैसा एक तरह का होगा वो समवृत्ति अंग होंगे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number two. Question number two की बात करें तो आलू का कौन सा भाग खाने योग्य है? ठीक है, तो आलू का कौन सा भाग खाने योग्य है? जड़ होगी, फल हो गया, प्रकंद हो गया और कंद हो गया। ठीक है, तो आलू का जो खाने वाला भाग है कौन सा है, वो है आपका कंद। ठीक है, कौन सा है? कंद। आलू का खाने वाला भाग कौन सा है? कंद यानी कि तना। ठीक है, कंद यानी कि तना, तना। ठीक है, तो खाने योग्य भाग कंद यानी कि तना है। और जड़, जड़ वाली कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनका खाने योग्य भाग जड़ है, तो ये है गाजर, मूली और शकरकंद। ठीक है, और प्रकंद की बात करें, ठीक है, राइजोम, ये है अदरक। ठीक है, क्या है? अदरक, प्रकंद। और कंद यानी कि तना, तना हो गया आलू। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number three. Question number three की बात करें तो निम्न में से, निम्न में से किसकी उत्पत्ति यकृत द्वारा होती है?
निम्न में से किसकी उत्पत्ति यकृत द्वारा यानी कि लीवर के द्वारा होती है? ठीक है, किसकी उत्पत्ति, किसकी उत्पत्ति यकृत द्वारा होती है? यूरिया, स्लेमा, ठीक है, स्लेमा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नन ऑफ दीज. ठीक है, तो किसकी होती है? यकृत द्वारा उत्पत्ति इसकी होती है। यूरिया की उत्पत्ति क्या होती है? यूरिया की उत्पत्ति यकृत यानी कि लीवर में होती है। ठीक है, लीवर द्वारा होती है। ठीक है, बात करें लीवर, यूरिया, ठीक है, लीवर, यूरिया की उत्पत्ति लीवर द्वारा होती है, तो लीवर यानी कि यकृत, ठीक है, और फॉर्मूला क्या है इसका? यूरिया का, ठीक है, C H four N two O, ठीक है, क्या है? C H four N two O इसका सूत्र है, जो फॉर्मूला है, रासायनिक फॉर्मूला। और कार्बनिक रसायनों के क्षेत्र में इसे क्या कहते हैं? कार्बामाइड कहते हैं। क्या बोलते हैं? कार्बामाइड कहा जाता है यूरिया को। ठीक है, क्या कहा जाता है? कार्बामाइड भी इसी का नाम है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number four. Question number four की बात करें तो पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। पृथ्वी की आकलन आयु का कैसे, एज कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? परमाणु डेटिंग से, कार्बनिक डेटिंग से, कार्बन डेटिंग से और यूरेनियम डेटिंग से, वार्षिक वलय से। ठीक है, तो किससे कर सकते हैं? पृथ्वी की आयु का आकलन कैसे कर सकते हैं? पृथ्वी की आयु कैसे कैलकुलेट की जाती है? ये की जाती है यूरेनियम डेटिंग से की जाती है। किससे की जाती है? यूरेनियम डेटिंग से पृथ्वी की आयु का पता लगाया जाता है। वार्षिक वलय से किसका पता लगाया जाता है? पेड़ पौधों की आयु का। ठीक है, पेड़ पौधों की आयु का। और बात करें यूरेनियम डेटिंग से होती है, ये तो पृथ्वी की आयु होगी। इसका यूरेनियम का जो सिंबल है यू है, और एटॉमिक नंबर कितना है? 92 है। ठीक है, यूरेनियम 92 है एटॉमिक नंबर। बात करें यूरेनियम डेटिंग होती क्या है? यूरेनियम डेटिंग में होता क्या है? रेडियोधर्मी रासायनिक तत्व यूरेनियम का उपयोग करके कार्बनिक पदार्थों की आयु निर्धारित कर सकते हैं। ठीक है, कार्बनिक पदार्थों की आयु निर्धारित कर सकते हैं। और कार्बनिक डेट, कार्बन डेटिंग की बात करें तो कार्बन डेटिंग क्या होती है? कार्बन के रेडियोधर्मी आइसोटोप का उपयोग करके, किसका? आइसोटोप के उपयोग करके। वहाँ तो क्या कार्बनिक पदार्थ का उपयोग कर आयु निर्धारित की जाती है, तो यहाँ क्या है कि आइसोटोप का, कार्बन डेटिंग में कार्बन के रेडियोधर्मी आइसोटोप का उपयोग करके कार्बनिक सामग्री की आयु निर्धारित करते हैं, करने की एक विधि है। ठीक हो गया कार्बन डेटिंग। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number five. Question number five है हमारा, ऊनी कपड़े सूती कपड़े की अपेक्षा क्यों गर्म होता है? ऊनी कपड़े सूती कपड़े की अपेक्षा क्यों गर्म होता है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका ताप के अच्छे रोधक होते हैं, ऑप्शन बी हो गया सूती वस्त्रों के वस्त्र भारी होते हैं, और ऑप्शन सी हो गया ताप के अच्छे वितरक होते हैं, ऑप्शन डी हो गया आपका नन ऑफ दीज. ठीक है, इनमें से कोई नहीं। तो ऊनी कपड़े जो होते हैं, ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म क्यों होते हैं? ठीक है, तो ये क्या होते हैं? ताप के, ठीक है, ताप के अच्छे रोधक होते हैं। क्या होते हैं? ताप के अच्छे रोधक होते हैं ऊनी कपड़े। ठीक है, इसीलिए क्या होते हैं ऊनी कपड़े? गर्म होते हैं। ठीक है, गर्म होते हैं सूती कपड़े से। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number six. Question number six की बात करें तो पानी में वस्तुओं का पता किस पर, किस उपकरण द्वारा किया जाता है? ठीक है, तो पानी में अगर कोई वस्तु है पानी के अंदर तो किस उपकरण द्वारा, निम्न में से इन किस उपकरण द्वारा हम पता लगा सकते हैं कि नीचे कोई उपकरण या मतलब कोई वस्तु है। ठीक है, तो किससे किया जा सकता है? सोनार से, रडार से, कवासर से और नन ऑफ दीज. ठीक है, तो पानी में वस्तुओं का पता किस उपकरण द्वारा लगाया जा सकता है? तो किससे लगाया जा सकता है? ये सोनार से, रडार से, कवासर से, नन ऑफ दीज. किससे लगाया जाता है? सोनार से लगाया जाता है, सोनार से। ठीक है, सोनार की बात करें, सोनार से लगाया जाता है पानी में वस्तुओं का पता। तो सोनार की बात करें, सोनार का जो फुल फॉर्म अगर पूछता है तो साउंड नेविगेशन रेंजिंग होता है, साउंड नेविगेशन रेंजिंग सोनार हो गया। और सोनार, सोनार का जो आविष्कार किया था, सोनार का पॉल लेगविन ने किया था। किसने किया था सोनार का आविष्कार? पॉल लेगविन ने किया था। और सोनार में पराश्रव्य तरंगें प्रयुक्त की जाती हैं। तो सोनार में कौन सी तरंगें प्रयुक्त की जाती हैं? पराश्रव्य तरंगें, अल्ट्रा जो अल्ट्रासाउंड पल्स जो होती हैं, पराश्रव्य तरंगें प्रयुक्त की जाती हैं सोनार में। बात करें सोनार की, ठीक है, अगर ये एक शिप है, ठीक है, समुद्र में, और यहाँ पे वाटर है और इसमें डिवाइस लगी हुई है यहाँ पे, ठीक है, ट्रांस ट्रांसड्यूसर है और ये है डिटेक्टर पता लगाने का, ठीक है। तो डिटेक्टर है, यहाँ से अल्ट्रासोनिक जो अल्ट्रासाउंड पल्स जो हैं, पराश्रव्य तरंगें यहाँ नीचे चली जाती हैं, नीचे से यहाँ से जहाँ जहाँ तक वस्तु होगी वहाँ से रिफ्लेक्ट करेगी, वहाँ से रिफ्लेक्टेड अल्ट्रासाउंड पल्स वहाँ से जाएगी बॉटम बॉटम ऑफ सी से या वस्तु से टकराकर जो भी वहाँ पे वस्तु होगी वहाँ से यहाँ डिटेक्ट कर देगी कि ये चीज़ नीचे है करके, ठीक है, इतने उसमें। इसके बाद नेक्स्ट हो गया नॉटिकल मील में समुद्र की दूरी मापी जाती है, ठीक है। और question number seven, question number seven की बात करें तो गोल्जिकोई का प्रमुख कार्य क्या है? गोल्जिकोई का प्रमुख कार्य क्या है? तो पाचक रस उत्पन्न करना, ऑप्शन बी आपका कोशिका विभाजन शुरू करना, सी आपका स्रावी और none of these, D option, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपका पाचन रस उत्पन्न करना, बी हो गया आपका कोशिका विभाजन शुरू करना, और सी हो गया स्रावी, और डी हो गया आपका नन ऑफ these. तो गोल्जिकोई का प्रमुख कार्य क्या है? गोल्जिकोई का प्रमुख कार्य क्या है? स्रावी, ठीक है, क्या है? स्रावी करना, ठीक है, इसका कार्य क्या है? स्रावी, स्रावी, ठीक है। तो बात करें गोल्जिकोई की, ठीक है, गोल्जिकोई की बात करें तो कोशिका के कोशिका द्रव्य में केंद्रक के समीप कुछ थैलीनुमा कोशिकांग होते हैं, ठीक है, थैलीनुमा कोशिकांग होते हैं जो ऑर्गेनेल्स के ऑर्गेनेल पाए जाते हैं कोशिकांग, ठीक है, जिन्हें क्या कह देते हैं? गोल्जिकोई या गोल्जी बॉडी बोलते हैं, या गोल्जी उपकरण भी बोलते हैं इन्हें, ठीक है, गोल्जी अप्रेंटिस कहते हैं। और जो गोल्जिकोई की खोज किसने की थी? कॉमिल्लो गोल्जी ने की थी, ठीक है, कॉमिल्लो गोल्जी ने की थी। इसमें गोल्जी आपका स्ट्रक्चर ऐसा टाइप का दिखता है, ठीक है, जो एम साइट है और एफ एफ साइट है, बाकी रिक्तिकाएं हैं इसकी, ठीक है, वेसिकल्स हैं और ले, लेमिनली है और गोल्जिकोई हो गया और मैट्रिक्स हो गया इनका नाम, ठीक है। तो गोल्जिकोई क्या है? कोशिका के कोशिका द्रव्य में केंद्रक के समीप कुछ थैलीनुमा जो कोशिकांग पाए जाते हैं, इन्हें क्या कहते हैं? गोल्जिकोई बोलते हैं, ठीक है। इनका कार्य क्या है? स्रावी करना, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है माइटोकॉन्ड्रिया, जो माइटोकॉन्ड्रिया जिसमें उपस्थित रहता नहीं होता है, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया किसमें उपस्थित नहीं रहता है इनमें से? तो शैवाल, हरे शैवाल हो गए, जीवाणु हो गए, कवक हो गए, नन ऑफ these, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया किसमें उपस्थित नहीं होता है? किसमें नहीं होता है? ये माइटोकॉन्ड्रिया किसमें उपस्थित नहीं होता है? जीवाणु में उपस्थित नहीं होता है माइटोकॉन्ड्रिया, यानी कि बैक्टीरिया में, ठीक है, बैक्टीरिया में उपस्थित नहीं होता है माइटोकॉन्ड्रिया। और जीवाणु का अध्ययन क्या कहलाता है? जीवाणु के यानी कि बैक्टीरियोलॉजी कहलाता है, यानी कि बैक्टीरिया का जो अध्ययन किया जाता है उसे हम क्या बोल देते हैं? बैक्टीरियोलॉजी, ठीक है। इसके बाद शैवाल की बात करें, शैवाल को फाइकोलॉजी कहते हैं, और कवक का जो अध्ययन किया जाता है वो माइकोलॉजी कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हो गया आपका question number A nine. Question number nine की बात करें तो दिया सलाई की नोक में क्या रहता है? आपने देखा होगा दिया सलाई, ठीक है, तो दिया सलाई वगैरह होती है, ठीक है। तो दिया सलाई की नोक में क्या रहता है? क्या रहता है? ऑप्शन नंबर ए हो गया आपका श्वेत फास्फोरस, ठीक है, बी हो गया आपका फास्फोरस ट्राइक्लोराइड, और सी हो गया आपका लाल फास्फोरस, और डी हो गया आपका नन ऑफ these. तो दिया सलाई के नोक पे क्या रहता है आपका? जो होता है रेड फास्फोरस यानी रेड फास्फोरस होता है, लाल फास्फोरस, ठीक है, रेड फास्फोरस होता है दिया दिया सलाई में, ठीक है, option number C is correct answer, ठीक है। तो लाल फास्फोरस होता है। फास्फोरस की बात करें तो फास्फोरस एक रासायनिक तत्व होता है, ठीक है, केमिकल एलिमेंट होता है, और जिसका संकेत क्या होता है, पी होता है, तथा इसका परमाणु क्रमांक कितना है, पंद्रह होता है, ठीक है, पंद्रह होता है फास्फोरस, रेड फास्फोरस जो दियासलाई में प्रयुक्त किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number ten. Question number ten हो गया, हंसाने वाली गैस कौन सी होती है, ठीक है, हंसाने वाली गैस कौन सी होती है, nitrous oxide, helium, nitrogen oxide और नाइट्रोजन और, और हाइड्रोजन हो गया, ठीक है। तो हंसाने वाली गैस कौन सी होती है आपकी, हंसाने वाली gas nitrous oxide, helium, nitrogen और हाइड्रोजन, ठीक है। तो हंसाने वाली गैस है नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड है हंसाने वाली गैस, और नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ इसका रासायनिक फॉर्मूला है एन टू ओ, ठीक है। और जो हीलियम की बात करें, हीलियम, हीलियम का उपयोग वायुयानों के टायरों में भरने में किया जाता है, और ये हल्की गैस होने के कारण हीलियम वायुयानों के को उस वायुयान को ऊपर उठाती है, ठीक है। और बात करें नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन का जो सेवेंटी एट होता है इसका परमाणु भार, और हाइड्रोजन की बात करें तो ये सबसे हल्की गैस है, है हाइड्रोजन, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number eleven. Question number eleven की बात करें तो एजोल, जो एजोला क्या है, ठीक है, एजोला क्या है, एजोला जलीय फर्न है, ठीक है, एजोला जलीय फर्न है, जलीय फर्न है, कवक है, शैवाल है, लाइकेन है, ठीक है। तो क्या है एजोला, क्या है, एक जलीय फर्न है, क्या है, जलीय फर्न है एजोला, ठीक है। एजोला क्या है, जलीय फर्न। आपको दिखाते हैं एजोला किस टाइप का है, आपने देखा भी होगा, हो सकता है तालाबों में, ठीक है, जली में, जल जल में उगने वाला, तालाबों वालाबों में उगता है, ये जलीय फर्न है एक, ठीक है। एजोला, एजोला की बात करें, एक तैरती हुई फर्न है जो शैवाल से मिलती जुलती है, ठीक है। सामान्यतः एजोला धान के खेत या उथले पानी में उगाई जाती है। यह एक तेजी से बढ़ती है, ठीक है, तेजी से बढ़ने वाली शैवाल टाइप की मिलती जुलती है ये, ठीक है, एक फर्न है ये, जलीय फर्न, ठीक है। क्या है एजोला, जलीय फर्न है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twelve. Question number twelve की बात करें तो अदरक क्या है, ठीक है, अदरक क्या है, राइजोम, पुष्प, जड़, नन ऑफ these, ठीक है। तो अदरक क्या है, अदरक क्या है, अदरक क्या है आपका, अदरक है आपका क्या है, राइजोम, ठीक है, क्या है, राइजोम। ऑप्शन नंबर ए आपका सही राइट आंसर है, राइजोम होता है अदरक, ठीक है, राइजोम होता है अदरक। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर, इसकी इसकी बात करें तो राइजोम की बात करें, ठीक है, राइजोम है अदरक। और आलू किस प्रकार का तना है? आलू क्या है? ट्यूबर यानी कि कंद है, ठीक है, आलू क्या है? ट्यूबर यानी कि कंद है। और अरबी बांडा, अरबी बंडा जो होता है, बंडा किस प्रकार का तना होता है? वो है कोर्म यानी कि घनकंद, ठीक है, कोर्म होता है। प्याज किस प्रकार का तना होता है? ये है सलकंद यानी कि बल्ब टाइप का होता है, बल्ब, ठीक है, तो सलकंद कहा जाता है उसे। और जो हल्दी और अदरक किस प्रकार के तने हैं वो हैं प्रकंद यानी कि राइजोम, ठीक है, क्या है? राइजोम। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number thirteen. Question number thirteen की बात करें तो यदि कोई ध्वनि हवा से पानी तक जाती है तो क्या अपरिवर्तित रहती है? यदि कोई ध्वनि अगर हवा हवा से पानी तक जाती है तो क्या अपरिवर्तित रहती है? उसकी आवृत्ति, तरंगदैर्घ्य, आयाम, वेग, ठीक है। तो अगर ध्वनि किसी ध्वनि क्या रहती है, अगर कहीं पानी तक जाती है तो उसका क्या अपरिवर्तित रहता है? ध्वनि का जो अपरिवर्तित रहता है वो है आवृत्ति, ठीक है। ध्वनि का जो अपरिवर्तित, अगर कोई ध्वनि अगर पानी तक जाती है तो उसका आवृत्ति अपरिवर्तित रहती है, बाकी वेग वगैरह चेंज होता है, ठीक है, पानी में। तो आवृत्ति की बात करें तो किसी वस्तु में एक सेकंड में जितने कंपन होते हैं, किसी वस्तु में एक सेकंड में जितने कंपन होते हैं उन कंपनों की संख्या को क्या कहते हैं? आवृत्ति कहते हैं, ठीक हो गया। आवृत्ति का मात्रक क्या है? आवृत्ति प्रति सेकंड होता है, जिसे क्या कहते हैं? हर्ट्ज में व्यक्त किया जाता है, ठीक है, एच जेड यानी कि हर्ट्ज। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number fourteen. Question number fourteen की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा एल्डिहाइड है? ठीक है, तो कौन सा एल्डिहाइड है निम्न में से? तो प्रोपाइन, प्रोपेनॉन, प्रोपेनल और प्रोपेनॉल, ठीक है। निम्न में से एल्डिहाइड कौन सा है? एल्डिहाइड कौन सा है? प्रोपेनाइन, प्रोपाइनाइन, ठीक हो गया, प्रोपाइन, प्रोपेनॉन और प्रोपेनल और प्रोपेनॉल, ठीक है। तो कौन सा है एल्डिहाइड? एल्डिहाइड आपका प्रोपेनॉल, प्रोपेनल है जो एल्डिहाइड है, ठीक है, प्रोपेनल। प्रोपेनल की बात करें तो जो एल्डिहाइड है प्रोपेनल और एल्डिहाइड यानी कि एल्कानल समूहों का नाम है, ठीक है। किसका एल्डिहाइड क्या है? एल्कानल समूह का नाम है। आमतौर पर अल, अल के साथ समाप्त होता है। एल्डिहाइड में कम से कम सी एच ओ ग्रुप पाया जाता है। क्या पाया जाता है? सी एच ओ ग्रुप पाया जाता है एल्डिहाइड में। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number fifteen. Question number fifteen की बात करें तो निम्न में से कौन सा खरपतवार नाशक है? खरपतवार नाशक कौन सा है? खरपतवार नाशक निम्न में से कौन सा है? Option number A two four D, B हो गया ए बी, ए बी ए और सी हो गया डी टी टी और डी आपका ऑप्शन एटीपी, ठीक है। तो कौन सा है? खरपतवार नाशी की बात करें तो जो खरपतवार नाशी है वो है टू फोर डी, ठीक है, टू फोर डी। ये क्वेश्चन काफ़ी जगह पूछा जाता है, कॉमन क्वेश्चन है, लेकिन काफ़ी जगह ये पूछ लिया जाता है, ठीक है, कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है इसमें भी। तो टू फोर डी है खरपतवार नाशक, ठीक है। इसके बाद बात करें इसकी तो two four D, two four D में क्या है कि डाइक्लोरोफेनॉक्साइड, फेनॉक्साइड एसिड होता, एसिड होता है ये, ठीक है। और डी, इसमें डीपीटी की बात करें तो ये थ्री वैक्सीन होते हैं, डिप्थीरिया, पेटिस एंड टेटनस होता है। और एटीपी की बात करें तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट होता है, ठीक हो गया। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number sixteen. Question number sixteen की बात करें तो निम्न में से किस धातु को केरोसिन में डुबाकर रखते हैं, ठीक है। तो केरोसिन में डुबाकर कौन सी धातु रखी जाती है? केरोसिन में डुबाकर रखी जाती है सोडियम, मैग्नीशियम, जिंक और जिंक हो गया आपका और सभी, ठीक है। तो सोडियम किस धातु को रखा जाता है? सोडियम धातु को रखा जाता है। जो सोडियम धातु होती है उसे किस में रखा जाता है? केरोसिन में रखा जाता है, ठीक है, केरोसिन में रखा जाता है। इसके बाद सोडियम ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर कर सोडियम परऑक्साइड बना लेती है। क्या बनाती है? सोडियम परऑक्साइड बनाती है, सोडियम परऑक्साइड, ठीक है, सोडियम परऑक्साइड बनाती है और जल में अभिक्रिया कर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, ठीक है। तो इसे किस में रखते हैं? केरोसिन में रखते हैं, ठीक है, केरोसिन में रख देते हैं इसे। और ये नहीं तो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके सोडियम परऑक्साइड बना देता है और जल के साथ अभिक्रिया करके ये सोडियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number seventeen. Question number seventeen की बात करें तो अफीम निम्न में से किससे प्राप्त किया जाता है? अफीम निम्न में से किससे प्राप्त किया जाता है? तने की छाल से, सूखे लेटेक्स से और जड़ से और कलियों से, ठीक है। जो अफीम होता है, ठीक है, अफीम अफीम किससे प्राप्त किया जाता है? किससे प्राप्त किया जाता है? तने की छाल से, सूखे लेटेक्स से, जड़ से और कलियों से। तो किससे किया जाता है? ये होता है सूखे लेटेक्स से प्राप्त किया जाता है, ठीक है, सूखे लेटेक्स से प्राप्त किया जाता है अफीम, सूखे लेटेक्स से, ठीक है। अफीम का जो पौधा होता है इस टाइप से होता है, जो इसका जो लेटेक्स के पेड़ों पे दूधिया परत होती है, ठीक है, दूधिया परत ये इस टाइप से होता है इसमें, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number eighteen. Question number eighteen की बात करें तो पादपों में सबसे बड़ा शुक्राणु स्पर्म के किस में मिलता है? मॉस में, फर्नों में, अनावृतबीजी पौधों में, नन ऑफ दीज. जो पादप होते हैं, पादप में सबसे बड़ा जो शुक्राणु होता है, स्पर्म होता है, किस में मिलता है? मॉस में, फर्नों में, अनावृतबीजी पौधों में और नन ऑफ दीज, ठीक है, किसमें मिलता है? ये मिलता है आपका अनावृत पौधों में, अनावृतबीजी पौधों में मिलता है जो सबसे बड़ा शुक्राणु होता है, ठीक है।
इसके बाद बात करें अनावृत जीवी जो जिम्नोस्पर्स कहे जाते हैं, ठीक है, जिम्नोस्पर्स पौधों में अनावृत बीजी जो जिम्नोस्पर्स ऐसे पौधे और वृक्षों को कहा जाता है जिनके बीज फूलों में पनपते पनपने और फलों में बंद होने के बजाय क्या होते हैं, सीधे क्या होते हैं, टहनियों और शंकु में खुली तरह नग्न अवस्था में होते हैं, ठीक है। उनके बीज फलों और उसमें नहीं उगते हैं, वो क्या होते हैं, टहनियों में और शंकुओं में जो खुली खुली मतलब हम नग्न अवस्था में देख सकते हैं उनको, ठीक है, वो बोले जाते हैं जिम्नोस्पर्स या अनावृत बीजी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number 19। Question number 19 की बात करें तो विश्व का सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाला जल पादप प्लांट कौन सा है? विश्व का सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाला जल पादप यानी कि प्लांट कौन सा है? ठीक हो गया, तो ए ऑप्शन आपका हाई जल जल हाइसिंथ हो गया, और बी हो गया आपका वाटर चेस्टनट, सी हो गया आपका यूट्रिक यूट्रिकुलेरिया, और नन ऑफ these आपका डी ऑप्शन, ठीक है। तो विश्व में सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाला जल पादप जो है, जल पादप कौन सा है, तेजी से बढ़ने वाला जल पादप, ठीक है, की बात करें तो कौन सा है, ये है आपका जल हाइसिंथ है। कौन सा है तेजी से बढ़ने वाला, विश्व में तेजी से बढ़ने वाला जल पादप यानी कि प्लांट कौन सा है, जल हाइसिंथ, ठीक है, जल हाइसिंथ है। आप देख सकते हैं जल हाइसिंथ की चित्र आप, ठीक है, तो जल हाइसिंथ है जो ये क्या करता है, विश्व में सबसे तेजी से बढ़ बढ़ता है ये जल हाइसिंथ, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twenty. Question number twenty की बात करें तो सर्वाधिक जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी कहाँ पाई जाती है? सर्वाधिक जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी कहाँ पाई जाती है? शीतोष्ण कटिबंधीय वनों में, बी ऑप्शन आपका सदाबहार वनों में, सी ऑप्शन आपका उष्ण कटिबंधीय वनों में, नन ऑफ these, ठीक है। तो सर्वाधिक जो बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता कहाँ पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? शीतोष्ण कटिबंधीय वनों में, सदाबहार वनों में, उष्ण कटिबंधीय वनों में और नन ऑफ these. तो जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी कहाँ पाई जाती है, ठीक है, जहाँ अधिक से अधिक पेड़ हों और वो वगैरह वगैरह, जहाँ के वातावरण एक शांत हो, ठीक है, तो उष्ण कटिबंधीय वनों में, ठीक है, कहाँ पाई जाती है? उष्ण कटिबंधीय वनों में, यानी कि जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? उष्ण कटिबंधीय वनों में, यानी कि ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, किसमें? ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में सर्वाधिक जैव विविधता, ठीक है, सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? सर्वाधिक जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? ये पाई जाती है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट यानी कि उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय वनों में, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twenty one. Question number twenty one की बात करें तो दूध, अंडे की जर्दी, मछली, जिगर का तेल किसके स्रोत होते हैं? ठीक हो गया, किसके स्रोत होते हैं, किसके स्रोत होते हैं? दूध, अंडे की जर्दी, मछली, मछली के जिगर का तेल हो गया, वो ये किसके स्रोत होते हैं? विटामिन ए के स्रोत, विटामिन बी टू के स्रोत, विटामिन डी के स्रोत और विटामिन सी के स्रोत। किसके स्रोत होते हैं? दूध, अंडे, जर्दी और मछली किसके स्रोत होते हैं? विटामिन डी के स्रोत होते हैं। किसके? विटामिन डी के स्रोत होते हैं। और विटामिन ए के स्रोतों की बात करें तो ताज़े फल, दूध, मांस, अंडा, मछली का तेल, गाजर, मक्खन और हरी सब्जियां क्या हैं? विटामिन ए के स्रोत हैं। और विटामिन सी के स्रोतों की बात करें तो विटामिन सी मटर हो गया, दाल होगी, जिगर हो गया, वनस्पति और साग सब्जी, मेवा, खमीर, मक्की, गेहूं और चना आदि क्या हैं? विटामिन सी के स्रोत हैं। ठीक है, स्रोत हैं ये। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हो गया आपका question number twenty two. Question number twenty two की बात करें तो दोस्तों हृदय जो हार्ट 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 होता है वो निम्नलिखित में से किससे बना होता है? ठीक है, जो हृदय होता है मनुष्य का हार्ट वो किससे बना होता है? तो गैर धारीदार मांसपेशियां, नॉन स्ट्रेटेड मसल्स, हृदय की मांसपेशियां यानी कि कार्डियक मसल्स, वसा ऊतक हो गया एडिपोज टिश्यू, धारीदार मांसपेशी यानी कि स्ट्रिएटेड मसल्स। ठीक है, तो जो हृदय होता है वो किससे, निम्नलिखित में से किससे बना होता है? गैर धारीदार मांसपेशी नॉन स्ट्रिएटेड मसल्स हो गया, गैर हृदय की मांसपेशी कार्डियक मसल्स हो गया, और वसा वसा ऊतक हो गया, एडिपोज टिश्यूज हो गया और धारीदार मांसपेशी स्ट्रेटेड मसल्स। तो जो हृदय होता है, हृदय किससे बना होता है? हृदय आपका जो हृदय आपका हृदय की मांसपेशी यानी कि कार्डियक मसल्स। ठीक है, कार्डियक मसल्स जो होती हैं उनके हृदय की मांसपेशियों से बना होता है। ठीक है, तो एक हृदय क्या है? एक अनैच्छिक पेशी है। जो कार्डियक मसल्स क्या है? एक अनैच्छिक पेशी, इनवॉलेंट्री मसल्स है। क्या है? इनवॉलेंट्री मसल्स ऊतक है जो केवल हृदय अंग में ही पाया जाता है। ठीक है, तो इनवॉलेंट्री मसल्स का उदाहरण कभी पूछ लिया जाए तो क्या है? का जो कार्डियक मसल्स है वो इनवॉलेंट्री मसल्स है, ऊतक है। ठीक है, और जो केवल हृदय अंग में ही पाया जाता है और औसत औसतन मानव हृदय में एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। ठीक हो गया। मेन चीज़ एक ये अनैच्छिक पेशी है यानी कि इनवॉलेंट्री मसल्स है। ठीक हो गया। आप हृदय का चित्र देख सकते हैं, इसमें अलग अलग इसके अंग दिखाए गए हैं, इसको भी आप देख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twenty three. Question number twenty three की बात करें तो कौन सी सब्जियां में विटामिन ए और सी की प्रचुर मात्रा एम्बुलेंस होती है, ठीक है। निम्न में से कौन सी सब्जियों में विटामिन ए और विटामिन सी की प्रचुर मात्रा होती है? किसमें होती है? बैगन हो गया, भिंडी हो गया, लेडी फिंगर, आलू और टमाटर। किसमें होता है? विटामिन ए, विटामिन ए और विटामिन सी, ठीक है, विटामिन ए और सी की प्रचुर मात्रा, मतलब प्रचुर मात्रा होती है बैगन, भिंडी, आलू और टमाटर में। किसमें होती है? ये होती है टमाटर में, ठीक है। विटामिन ए और सी की मात्रा, प्रचुर मात्रा टमाटर में ज़्यादा होती है। और विटामिन ए की कमी से क्या होता है? रतौंधी नामक रोग होता है। कौन सा? रतौंधी नामक रोग रोग होता है, रतौंधी नामक। इसकी कमी चुकंदर, गाजर, पनीर, दूध, टमाटर और हरी सब्जियां इसके स्रोत हैं, ठीक है। तो इसके स्रोत विटामिन ए के चुकंदर, गाजर, पनीर और आपका टमाटर, हरी सब्जियां आदि रतौंधी रोग ए, विटामिन ए से होता है और इसके स्रोत हैं ये। विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी रोग होता है, स्कर्वी। और इसके जो स्रोतों की बात करें तो स्रोत हैं खट्टे रसदार फल होते हैं, आंवला होता है, नारंगी, नींबू, संतरा, बेर, कटहल, पुदीना, जो खट्टे फल होंगे, ठीक है, टमाटर, अमरूद, सेब, दूध, जिनमें हल्का सा खट्टापन होगा तो वो चीज़ें क्या हैं, विटामिन सी के कमी से कमी को पूरा करते हैं, ठीक है। स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी से और विटामिन ए से रतौंधी नामक रोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हो गया, किस प्राकृतिक रबर में उच्च लोच यानी कि इलास्टिसिटी होती है होती है? किस प्राकृतिक रबर में, प्राकृतिक रबर में उच्च लोच यानी कि इलास्टिसिटी होती है? एक पदार्थ यानी कि सब्सटेंस, सामग्री, मटेरियल में, इलास इलास्टोमर इलास्टोमर में, नन ऑफ दीज में। तो प्राकृतिक रबर में जो किस प्राकृतिक रबर में उच्च लोच यानी कि इलास्टिसिटी होती है, ठीक है, किस प्राकृतिक रबर में होती है इनमें से? ये होती है इलास्ट, इलास्टोमर से, हम इलास्टोमर जो होता है आपका इलास्टोमर, इसमें इसमें उच्च लोच यानी कि हाई इलास्टिसिटी होती है, ठीक हो गया इलास्टोमर में। और इलास्टिसिटी की बात करें यानी कि प्रत्यास्था की, तो प्रत्यास्था वह पदार्थ का वह गुण होता है जिसके कारण क्या होता है, वस्तु उस पर लगाए गए बाहरी बल से उत्पन्न किसी प्रकार के परिवर्तन का क्या करती है, विरोध करती है, तथा जिसे बल से हटा लिया जा, बल, बल हटा लिया जाने पर वह अपनी पूर्व अवस्था में आ जाती है, ठीक हो गया। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twenty five. Question number twenty five की बात करें तो जैविक अशुद्धियों को हटाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? जैविक अशुद्धियों को हटाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तलछट, सेडिमेंटेशन, उबलते हुए बॉइलिंग, विसंक्रमण यानी कि स्टरलाइजेशन और आसवन डिस्टिलाइजेशन। तो क्या करा जाता है कि जैविक अशुद्धियां हट जाए, ठीक है, इनमें से क्या किया जा सकता है कि जैविक अशुद्धियां हट जाए, तो तलछट, उबलते हुए यानी कि बॉइलिंग, स्टरलाइजेशंस और डिस्टलाइजेशन। तो क्या किया जाता है? विसंक्रमण किया जाता है। क्या किया जाता है? विसंक्रमण यानी कि स्टरलाइजेशन किया जा स्टरलाइजेशन किया जाता है, जिससे जैविक अशुद्धियाँ दूर हो जाती हैं। जैविक अशुद्धियाँ दूर हो जाती हैं स्टेरिलाइजेशन से। और ऐसी प्रक्रिया, एक ऐसी प्रक्रिया है, ये ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन जीवन के सभी रूपों को समाप्त करता है, हटाता है और मारता भी है और निष्क्रिय कर देता है। ठीक है, तो एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन के सभी रूपों को समाप्त कर देता है, बिल्कुल ही समाप्त कर देता है, हटा देता है, मारता भी है और निष्क्रिय भी कर देता है। विशेष रूप से सूक्ष्म जीवों जैसे कवक, बैक्टीरिया, वायरस, जीवाणु, एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव और प्लाज्मोडियम आदि में ये कार्य करता है। ठीक हो गया, विसंक्रमण यानी कि स्टरलाइजेशन से जैविक जो अशुद्धियाँ हैं वो हट जाती हैं। इसके बाद आपका आता है question of the day. Question of the day की बात करें तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। ये है क्वेश्चन आज का, आलू में मोज़ेक रोग किसके कारण होता है? आलू में मोज़ेक रोग किसके कारण होता है? विषाणु के कारण, फफूंदी के कारण, विषाणु हो गया और प्रोटोजोआ के कारण। ठीक है, किसके कारण होता है आलू में मोज़ेक रोग? ठीक है, मोज़ेक रोग, जो मोज़ेक डिजीज़ होता है वो किसके कारण होता है? ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। ठीक है, और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सपोर्ट करें ज़्यादा से ज़्यादा। और हमारी ज़्यादा से ज़्यादा लंबी क्वेश्चनों की भी सीरीज आएगी, जो लंबे क्वेश्चन होंगे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा, और बिल्कुल हार्ड क्वेश्चनों की भी सीरीज आपके लिए तैयार की जाएगी। ठीक है, जैसे भी आप चलते रहेंगे उस हिसाब से आपको कंटिन्यू क्लासें मिलती रहेंगी। और सेफ हैप्पी होली सभी को, दोस्तों को। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा जय हिंद, जय Uttarakhand. Thank you, thank you so much.